कि यो सब केस्ट आप सब लोग आज हम कहलेंगे फॉर्ट पीस फॉर पे लेकिन एंडुरीट पे अभी नहीं खेल सकते क्योंकि ओफिशियली लांच नहीं है एंडुरीट पे जैसे कि मैं कल अपने वीडियो पे में बताया था कि फॉर्टनेट कप लांच होगा एंडुरीट पे और फॉर्टनेट इंस्टालर के वर्शिंस के बारे में और फॉर्टनेट में नया अप्टेट आ गया जो है रिफ्ट गो अब रिफ्ट निकाल दिया गए फॉर्टनेट में से और और रिफ्ट अभी पॉर्टेबल है जैसे हम भी क्यारी करना चाहते थोड़े प्लेयर और थोड़े लोग उसको बैकार समझते हैं गईस लेकिन और रिफ्ट को फ़ॉटनाइट अंडरॉइड पर आने का chances कम कर दिया जैसी कि लेट कर दिया fortnite android पे अब मैं दिखा रहा हूं थोड़े pics अपने वीडियो पे fortnite android के बारे में आप देख सकते हैं कि fortnite installer ui version है 2.1.2 तिल एस्टड़े गई लेकिन आज जब मैं fortnite installer और ओपिन खिया था तो यह आगया गई देखो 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 गई कि fortnite installer ui version 2.1.2 से 2.1.3 बन गया पहले था 2.1.2 अब देखो गई side side comparison दिखाता हूं और रिफ्ट को को आड़ करने के लिए fortnite का वर्षिन अपडेट हुआ था गईस इसलिए 2.1.2 से 2.1.3 बन गया गईस अपडेट आ जाएगा एंड्रोइट पे वेरी सून जैसे कि यह दो मैच हो जाएंगे installer और सिस्टम सर्वर का है वर्षिन्स हम एंड्रोइट पे खेल सकते हैं अमें पता है कि टेंसेंट और एपिक गेम्स कभी भी प्लेयर्स को पहले इनफर्म नहीं करते हैं जब कभी रिलीज हो रहा है गेम सदन सर्प्राइज गेमर्स को जो एंड्रोइट पे खेल सकते हैं कोई और प्लेस्टेशन वह गेरा हर एक में सीक्रेटली लांच करता है गाइस एपिक गेम्स अपने गे यह मार्क कर लीजिये मेरे वर्ड्स अपना एकाउंट बैन हो सकता है गाइस एपिक गेम्स से अब मैं आपको बताता हूं कि प्रेडिक्शन ओफ प्लेंग फोर्टनाइट और एंड्रोइड ऑफिशियली गाइस जैसे ही अपना यूवाई वर्शन है 2.1.3 और इंस्टॉल 2.1.2 कर देगा इसे से हम फोर्टनाइट का प्रेडिक्शन जाद कर सकते हैं जल्दी आ गया तो जल्दी खेल सकते हम एंड्रोइड पे उसके बाद एक और अप्डेट आएगा 2.1.3 का जब अब चला सकते हैं फोर्टनाइट अपने एंड्रोइड डिवाइस पर इफिट अब खेल सकते हैं जैदि आप अभी भी नहीं खेल सकते हैं तो सेप्टेमबर 26 तक खेल सकते हैं आज में जब अपना फोर्टनेट इंस्टालर ओपिन किया तो मैं हैरान हो गया तक कि एपिक गेम सेचिक एसे कर सकती हैं अड्रोइड पेर्स के साथ यार मैं भी एक प्लेयर हुआ जो fortnite अपने android पर चलाना चाहता हूँ गई अब मैं खेलना चाहता हूँ तो भी मेर को controller मोहलना चाहिए गई में खरीदना चाहिए क्योंकि fortnite without controller is very hard to play गई यार अभी तक subscribe क्योंकि मैं लाता हूँ नए नए गेम अपडेट्स अपने चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिया और गंटे का इकन को दबाएजिये forgetting the fastest update from me आपको ये वीडियो यूसफुल होगी तो लाइक कीजिए गई और आपको क्योंकि अप्डेश के लाइने चाहिए तो आप मेर को comment box में बोल सकते हैं कुछ भी मैं आपके लिए वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ अपना 99% फिर मिलते हैं अपने अगनी वीडिय झाल